Hey guys, welcome to our channel learning प्रोमिंग। ये ये css tutorial का ट्वेल्थ वीडियो है। तो गाइस इस वीडियो हम देखने वाले हैं css की Box-sizing क्या है और इसको हम कैसे यूज़ करते हैं अपने वेब ब्राउज़र पर। तो आइए देखते हैं। यहाँ से मैं अपना सबलाइम टेक्स्ट एडिटर ओपन कर रहा हूँ और इसको पहले से मैंने फाइल सेव कर दी है box sizing dot H T M L नाम से, और इसमें अब हम अपना प्रोग्राम लिखेंगे। तो Box-sizing होती क्या है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक डिव लगा देता हूँ, आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा। यहाँ पे मैंने ले लिया एक डिव टैग, ठीक है। डिव के अंदर एक पैराग्राफ मैंने ले लिया। पैराग्राफ यहाँ पर पी टैग लेंगे और यहाँ से लेने के बाद मैं इसमें एक पैराग्राफ को कॉपी करके पेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ से यहाँ से पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद इसको पहले मैं ब्राउज़र पर इसको रन कराता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आउटपुट यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अब इस पर मैं पहले बॉर्डर लगा देता हूँ। यहाँ पर स्टाइल यहाँ पर लगाएंगे, css अप्लाई करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर लिखेंगे स्टाइल। स्टाइल लिखने के बाद इसको मैं कट कर देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो क्लास है, जो डिव टैग है उस पर हम क्लास लगाते हैं। क्लास लगाएं, आईडी लगाएं, जो भी सिलेक्टर लगा सकते हैं आप लगाएं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डी वन नाम दे दिया इसका। और क्लास अब यहाँ पर स्टाइल में हम लिखेंगे डॉट, यहाँ पर डी वन लिखेंगे और यहाँ पर इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे बॉर्डर। तो यहाँ पर बॉर्डर लिखते हैं हम, यहाँ पर सॉरी बॉर्डर लिखने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, टू पिक्सल इसकी बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है, टू पिक्सल दे देते हैं। और यहाँ पर मैं टेन पिक्सल दे देता हूँ एक बार, टेन पिक्सल, और जो इसकी सॉलिड रहेगा और ये रेड रहेगा, ठीक है, रेड कलर का रहेगा। और इसके बाद मैं इसकी विड्थ देता हूँ, विड्थ हो जाएगी इसकी, विड्थ दे देते हैं हम इसकी 500, ठीक है, 500 पिक्सल यहाँ पर लगाएंगे। फाइल को सेव करते हैं और यहाँ पर आके इसको ब्राउज़र पर रिफ़्रेश करेंगे। जब ब्राउज़र पर रिफ़्रेश कर रहे हैं आप देख सकते हैं जो इसकी साइज़ है, जो बॉर्डर रेड कलर का दिख रहा है, रेड कलर को आप छोड़कर जो भी अंदर की साइज़ है वो 500 है, ठीक है। और जो ये है टेन, टेन पिक्सल है, तो 500 पिक्सल ये प्लस 10 इधर दाएं लेफ्ट एंड राइट, मतलब इधर से 10 पिक्सल 10 पिक्सल ये, तो 20 पिक्सल हो गया, मतलब 520 पिक्सल हो जा रहा है। अब ये तो ज़्यादा हो रहा है। अगर मैं, मैं तो 500 यहाँ पर तक दिया हूँ, ठीक है, कर्सर को मैं यहीं पर रहने देता हूँ एक बार।
अगर मैं इसमें पैडिंग डाल दूँ, पैडिंग मैंने डाल दिया 50 पिक्सल, सपोज that 50 pixel अगर मैंने पैडिंग डाल दी तो क्या होगा? क्या उसकी साइज़ मैंने विड्थ जितनी 500 दी क्या उससे इंक्रीज़ होगी या उसमें उतनी ही भी वहाँ पे रहेगी? ये चीज़ आपको क्लियर करना है। मैं यहीं पर रखता हूँ इसको, ठीक है। अपने कर्सर को आप देख लें, मेरे कर्सर कहाँ है। अब मैंने पैडिंग दी है, क्या ये विड्थ यहीं तक रहती है या इससे इंक्रीज़ होती है या फिर डिक्रीज़ होती है? तो यहाँ पर मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ फाइल को। जैसे ही मैंने रिफ़्रेश किया, आप देख सकते हैं मेरा माउस यहाँ पर है कर्सर, और ये इसकी स्क्रीन बढ़ जा रही है, मतलब जो डिव है उसकी मतलब ये विड्थ बढ़ जाती है। तो इस केसेस में हम क्या करेंगे कि विड्थ ना बढ़े, अगर मैं 100 पिक्सल दे दूँ, 200 अगर इसकी पैडिंग दे देता हूँ मैं, पैडिंग तो हम कितना भी दे सकते हैं, 100 पिक्सल दे देता हूँ, तो साइज़ तो इसकी बढ़ेगी, तो हमें वो चीज़ नहीं हो चाहिए, होनी चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये चीज़ बढ़ रही है, तो ये चीज़ ना हो हमारे साथ, जितना हमने दिया है उतना ही हो, बाकी अंदर से क्या हो रहा है वो चीज़ आपको इम्पोर्टेंट करता है। तो यहाँ पर हम लगाएंगे border box, box sizing, sorry box sizing लगाएंगे। तो Box-sizing जब लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे इसकी जो प्रॉपर्टी है बॉर्डर बॉक्स लगाएंगे, ठीक है। तो कंट्रोल एस करके फाइल को सेव करके यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे। मैं यहाँ पर रखता हूँ अपना कर्सर। अब देखते हैं जब बॉर्डर बॉक्स प्रॉपर्टी का हम यूज़ करते हैं तो क्या वो जैसे का तैसा हो जाएगा? जी हाँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो कि बॉर्डर की 500 पिक्सल है। अब यहाँ से लेकर टोटल यहाँ से, मतलब रेड के जहाँ से स्टार्टिंग है यहाँ से लेकर टोटल लास्ट तक इसकी 500 विड्थ है, मतलब 10 पिक्सल ये, 10 पिक्सल ये माइनस करते थे 480 पिक्सल की इसकी विड्थ होगी अंदर की, और ये 10 10 पिक्सल मतलब 500 में ये पूरे पिक्सल को कंप्यूटर को कवर कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए हम यूज़ करते हैं बॉर्डर बॉक्स को, बॉर्डर साइजिंग को हम यूज़ करते हैं, और इसकी प्रॉपर्टी यही होती है। अगर मैं यहाँ पर इसकी साइज़ को जो बॉर्डर है उसको आप सोच रहे होंगे कि ये थोड़ा कम, अगर मैं इसमें 50 पिक्सल दे देता हूँ, ठीक है, तो क्या इसकी विड्थ बढ़ेगी? यहाँ पर मैं इसको लगा देता हूँ कर्सर को, और इसको मैं यहाँ से रिफ़्रेश करता हूँ। इसको कॉपी कर लेते हैं, पहले बार इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको मैं रिफ़्रेश करता हूँ। जैसे रिफ़्रेश किया आप देखिए कर्सर वहीं पे है, वहाँ से बिल्कुल कोई विड्थ बढ़ नहीं रही है, बिल्कुल वहाँ पे विड्थ स्टे हो जा रही है, और वहाँ से हम चाहते हैं कि बढ़े ना। आप देख सकते हैं बिल्कुल उसी के अंदर में सारी चीज़ें विड्थ के अंदर में होती है। तो इस तरह से हम यूज़ करते हैं बॉर्डर बॉक्स को, Box-sizing को। तो अगली वीडियो में अगली इस प्रॉपर्टी css की देखेंगे। तब तक के लिए अगर आपने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिलती रहे। और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मैं इस चैनल पे अपलोड करने वाला हूँ, और कुछ प्रोजेक्ट मैंने अपलोड कर दिया, वहाँ पर जाके देख सकते हैं।